हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम कक्षा दस के गणित का सबसे इम्पोर्टेंट सवाल हल करेंगे। जितने भी छात्र बोर्ड 2024 में एग्ज़ाम देने वाले हैं, ये सभी छात्रों के लिए सबसे इम्पोर्टेंट आज का क्वेश्चन है। आज हम दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों को हल करेंगे, ठीक है। देखिए, यहाँ पे आप सभी को ऐसे महत्वपूर्ण प्रश्न को बताएंगे जो आपके पिछले साल के पेपरों में बहुत ज़्यादा बार पूछा जा चुका है, ठीक है, और 2024 के बोर्ड के एग्जाम में 100% आने वाला सवाल है, ठीक है। बस इस सवालों को आप क्या कीजिए, रट लीजिए, और यही सवाल आपको आने वाला है और बहुत सिंपल तरीका से सिखाने वाले हैं। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को साथ में सब्सक्राइब कर लें। देखिए, पहला नंबर का सवाल है, ठीक है। देखिए, इस सवाल को कैसे लगाएंगे, बस स्टेप बाय स्टेप आप सीखते चले जाइए। दो अंकों से बनी एक संख्या एवं उसके अंकों को उलटने पर बनी संख्या का योग छाछठ है। यदि संख्या के अंकों का अंतर दो है तो वह संख्या ज्ञात कीजिए। अब इस प्रकार के सवाल को आप लगाएंगे कैसे? देखिए, यहाँ आप क्या करते हैं, मानेंगे, माना, ठीक है। जब दो अंकों की संख्या कहेगा तो इसमें हमेशा आप मानिएगा, ठीक है, दहाई का अंक, दहाई का अंक मान लीजिए क्या होगा, यक्स, और इकाई का स्थान मानिएगा, इकाई का अंक, अंक वाई है, ठीक है। अब देखिए, इस प्रकार से मानने के बाद अब आपकी संख्या क्या होगा, तो देखिए संख्या आपका हो जाएगा, देखिए थोड़ा विस्तार रूप से ऐसे लिखते हैं संख्या को, दस एक्स प्लस वाई हो जाएगा, ये संख्या हो गया आपका, ठीक है। अब जैसे प्रश्न कह रहा है उसके अकॉर्डिंग लगाइए। देखिए, दो अंकों से बनी एक संख्या एवं उसके अंकों को, देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिए, उसके अंकों को उलटने पर, उसके अंकों को उलटने पर, तो देखिए आपको क्या करना है कि दहाई के स्थान पर इकाई का अंक को बदलना है, इकाई के स्थान पर दहाई का अंक करना है। इसका मतलब नया संख्या आपको क्या बनेगा, नया संख्या। अब जब नई संख्या लिखना रहेगा तो क्या होगा आपको, नई संख्या में दस यक्स की जगह क्या कीजिएगा, वाई, और वाई की जगह पे यक्स कर लीजिएगा। तो देखिए आपकी जो मूल संख्या है तो दस एक्स प्लस वाई है, और जो संख्या को अंकों को उलट देंगे तो नई संख्या दस वाई प्लस एक्स हो जाएगा, ठीक है। इतना करने के बाद अब देखिए आपको क्या करना है, यहाँ आप लिखेंगे प्रश्नानुसार। अब जैसे प्रश्न कर रहा है उसके अनुसार लिखिएगा प्रश्नानुसार, ठीक है। यहाँ पे प्रश्नानुसार लिखेंगे। अब देखिए यहाँ पे पहला वाक्य क्या कह रहा है आपसे, दो अंकों से बनी एक संख्या एवं उसके अंकों को उलटने पर बनी संख्या का योग छाछठ है। यानी कि ये जो संख्या है और इसको अंकों को पलटने पर जो नई संख्या बना, इन दोनों का योग किसके बराबर है, छाछठ के बराबर। तो देखिए यहाँ पर कितना हो जाएगा, दस एक्स प्लस वाई प्लस इसमें नई संख्या को जोड़ दीजिए दस वाई प्लस एक्स, इन दोनों का योग किसके बराबर है, छाछठ के बराबर है। अब देखिए इसको कैसे हल करेंगे, यक्स में यक्स को जोड़ लीजिए कितना हो जाएगा, ग्यारह यक्स हो जाएगा, वाई में वाई जोड़ेंगे दस, दस और एक ग्यारह, ग्यारह वाई हो जाएगा, यहाँ पे ग्यारह वाई हो गया छाछठ। देखिए दोनों में देखेंगे तो ग्यारह का मान है, तो यहाँ से क्या करेंगे, ग्यारह का मान ले लीजिए, तो यहाँ पे हो जाएगा यक्स प्लस वाई बराबर छाछठ। देखिए यक्स प्लस वाई छाछठ को पक्षांतर कर लीजिए, अरे ग्यारह को पक्षांतर कर देखिए छाछठ होगा, ये ग्यारह को पक्षांतर करेंगे तो बटा में गया, देखिए ग्यारह छः छाछठ। अब यहाँ पे देखिए कैसे लिखेंगे, यहाँ पे लिखिएगा यक्स प्लस वाई बराबर छः, और इसको क्या कीजिएगा, समीकरण नंबर एक मान लीजिएगा, ये समीकरण एक मान लिया। अब चलिए अब देखते हैं सवाल में क्या कर रहा है। सवाल में देखेंगे यहाँ तक हो गया, एक वाक्य कंप्लीट हुआ। अगला देखिए, यदि संख्या के अंकों का अंतर कितना है, दो है, तो अब देखिए यहाँ संख्या के अंकों का अंतर कहाँ है, दो। तो यहाँ पे देखिए संख्या के अंक को क्या माने हैं आप, संख्या के अंक को माने हैं यक्स और वाई, इन दोनों का अंतर। इसका मतलब हुआ कि यक्स माइनस वाई बराबर क्या हो जाएगा आपका, दो दिया है ना, अंतर कितना है, दो है। और इसको मान लीजिएगा समीकरण नंबर आप क्या मानेंगे, दो मानेंगे। बस इसी को क्या करेंगे, और यहाँ पे एक चीज़ लिख लीजिएगा पुनः प्रश्नानुसार, यहाँ पे लिख लीजिएगा पुनः प्रश्नानुसार, प्रश्नानुसार, ठीक है। अब इन दोनों समीकरणों का हल कर लीजिए। अब देखिए इसको कैसे हल करेंगे, बहुत सिंपल होता है इसको हल करना। यहाँ से क्या करेंगे, कोई एक अक्षर आप यहाँ से हटाएंगे, हटाने का मतलब होगा कि यहाँ देखिए यक्स यक्स है, यहाँ पे प्लस माइनस है, जब प्लस माइनस यहाँ पे लिखेंगे जोड़ने पर, क्या लिखेंगे, जोड़ने पर। जब जोड़ने पर लिखेंगे तो देखिए यक्स यक्स कितना हो जाएगा, दो यक्स हो जाएगा, और प्लस वाई में से वाई घटेगा तो ये जीरो हो जाएगा, मतलब कट जाएगा। छः दो कितना हो जाएगा, आठ हो जाएगा। यक्स बराबर कितना हुआ, आठ अपान दो, दो को पक्षांतर करेंगे, दो एक दो, दो चौको आठ, यक्स बराबर चार। तो ये आपका यक्स का मान आया चार हुआ, ठीक। अब y का मान ज्ञात करना है, तो अब क्या करेंगे, इस यक्स का मान चाहे समीकरण एक चाहे समीकरण दो में कहीं पर रख लीजिए। तो यहाँ पे लिखेंगे समीकरण एक में यक्स बराबर चार रखने पर, रखने पर, ठीक है। और जैसे लगा रहे इसी तरह बोर्ड के एग्जाम में आप सवाल को लगाइएगा, ठीक है। देखिए समीकरण आपका एक क्या है कि यक्स प्लस वाई बराबर छः, समीकरण नंबर एक है। यहाँ पे यक्स का मान रखिए चार प्लस वाई बराबर छः, तो y बराबर क्या होगा, चार को पक्षांतर करेंगे, चार को पक्षांतर यहाँ पे कर लीजिए, तो छः माइनस चार, तो y बराबर क्या होगा, छः में चार गया दो, तो y का मान आपका आ गया दो। आपको क्या ज्ञात करना है, संख्या ज्ञात करना है। ये देखिए आप संख्या क्या माने थे, यहाँ पे देखिए संख्या आप माने थे ठीक है, क्या माने थे, दस एक्स प्लस वाई माने थे, यही माने थे संख्या ना। अब यहाँ पे क्या करेंगे, मान रख के हल कर लेंगे। देखिए दस एक्स की जगह कितना रखेंगे, चार, और वाई की जगह कितना रखेंगे, यहाँ प्लस है ना, यहाँ पे प्लस है, वाई की जगह दो कर लीजिए। ठीक है, अब इसी को देखिए हल करते हैं। दस का चार में गुणा होगा चालीस हो जाएगा, प्लस दो जोड़ दीजिए, कुल मिला के चालीस दो बयालीस। ठीक है, तो आपका आंसर कितना आया, आपका आंसर आ गया बयालीस। ठीक है, इस प्रकार से जैसे समझाएं इसी प्रकार से हल कीजिएगा। ये सवाल आपके बोर्ड के एग्जाम में छः नंबर का आता है। देखिए आपका अगला नंबर का सवाल है और ये सवाल आपके बोर्ड के एग्जाम में छः नंबर का आता है और ये सवाल आयु से संबंधित सवाल है। देखिए कैसे इसको हल करेंगे। देखिए यहाँ पे दिया है पिता की वर्तमान आयु पुत्र की आयु की चार गुनी है। पाँच वर्ष पूर्व पिता की आयु पुत्र की आयु की सात गुनी है, दोनों की वर्तमान आयु ज्ञात कीजिए। देखिए यहाँ पे इस प्रकार के सवाल को क्या करेंगे, यहाँ पे मानिएगा, माना जो पूछता है वही आपको ज्ञात करना। देखिए दोनों का मतलब हुआ कि पुत्र और पिता दोनों की वर्तमान आयु ज्ञात करना है। तो आप मान लीजिए पिता की वर्तमान आयु, पिता की वर्तमान, वर्तमान आयु क्या मानेंगे यहाँ पे, यक्स वर्ष मान लीजिए। और पुत्र की वर्तमान आयु क्या मानेंगे, पुत्र की वर्तमान आयु, वर्तमान आयु वाई वर्ष मान लीजिए। ठीक है, मान लिए। अब देखिए यहाँ पे कह रहा है कि पिता की वर्तमान आयु अपने पुत्र की वर्तमान आयु कितनी गुनी है, चार गुनी। तो यहाँ पे मान लीजिएगा प्रश्नानुसार, अब यहाँ पे क्या लिखिएगा, प्रश्ना, प्रश्नानुसार, यहाँ पे लिखेंगे प्रश्नानुसार। अब यहाँ प्रश्नानुसार लिखने के बाद देखिए क्या करना है आपको, जैसे प्रश्न कह रहा है पहला वाला वाक्य, पिता की वर्तमान आयु पुत्र की वर्तमान आयु कितनी है, चार गुनी। देखिए पिता की वर्तमान आयु यक्स है, पुत्र की वर्तमान आयु वाई है। तो पिता की जो वर्तमान आयु पुत्र की वर्तमान आयु कितनी गुनी है, चार गुनी। तो इसमें क्या करेंगे, पुत्र की आयु में चार का गुणा कर लेंगे, तो यक्स बराबर चार का वाई में करेंगे चार वाई हो जाएगा। पक्षांतर कर लीजिए तो यक्स माइनस चार वाई बराबर यहाँ पर कुछ नहीं बचेगा तो जीरो। ये समीकरण नंबर आपका क्या हुआ, एक हुआ। अब दूसरे वाक्य में आइए, यहाँ तक तो एक वाक्य एक समीकरण बन गया आपका। यहाँ पर करें पाँच वर्ष पूर्व पिता की आयु पुत्र की आयु के सात गुनी है। तो अब क्या करें, पाँच वर्ष पहले पिता की आयु देखेंगे कितना होगा और पुत्र की आयु भी पाँच वर्ष पहले। यहाँ पे देखिए आपका क्या होगा कि पुनः प्रश्नानुसार, पुनः प्रश्नानुसार, प्रश्नानुसार, पुनः प्रश्नानुसार लिखेंगे। देखिए पुनः प्रश्नानुसार के अनुसार देखेंगे तो पाँच वर्ष पूर्व, तो पाँच वर्ष पूर्व पिता की आयु ज्ञात कीजिए। ठीक है, चलिए यहाँ पे ज्ञात करते हैं, देखते हैं। यहाँ पे लिखेंगे पाँच वर्ष पूर्व पिता की आयु क्या होगा, पाँच वर्ष पूर्व पिता की आयु, आयु, ठीक है। देखिए पाँच वर्ष पूर्व पिता की आयु, तो वर्तमान में यक्स है, तो इसमें से क्या करें, पूर्व मतलब होता है पहले, तो यहाँ से पाँच घटा देंगे तो ये हो जाएगा, ठीक, पाँच वर्ष पूर्व। अब पाँच वर्ष पूर्व, ठीक है, पाँच वर्ष पूर्व पुत्र की, पुत्र की आयु, आयु तो कितना हो जाएगा, वाई में से क्या करेंगे, पाँच घटा देंगे, ये हो गया। अब देखिए प्रश्नानुसार कह रहा है कि पाँच वर्ष पूर्व, यहाँ पे देख लीजिए, एक बार देख लीजिए सवाल को, तभी सवाल समझ में आएगा। पाँच वर्ष पूर्व पिता की आयु पुत्र की आयु कितनी गुनी है, सात गुना, यानी पुत्र का सात गुना है, ठीक है। यहाँ पे देखिए पुत्र का सात गुना कर दीजिए, चलिए ठीक है। देखिए यहाँ पे क्या है कि पिता की आयु देखेंगे तो यक्स माइनस कितना है, यहाँ पे कितना है आपका, पाँच वर्ष पूर्व पिता की आयु कितना है, यक्स माइनस चार है, तो यहाँ पे लिखेंगे यक्स माइनस पाँच, नहीं है, यक्स माइनस पाँच है तो यक्स माइनस पाँच करेंगे बराबर पाँच वर्ष पूर्व पिता की आयु कितना है, वाई माइनस पाँच है तो वाई माइनस पाँच कर देंगे। तो जो पाँच वर्ष पूर्व पिता की आयु है, पुत्र की आयु कितना गुना है, सात गुना है, तो इसमें सात का गुणा कर लीजिए। अब इसको हल कीजिए, देखिए यहाँ पे यक्स माइनस पाँच होगा, यहाँ पर अगर सात का वाई में करेंगे सात वाई हो जाएगा, सात के पाँच में करेंगे सात पाँच पैंतीस हो जाएगा, ठीक है। अब अक्षर को एक साइड कीजिए, देखिए यक्स सात वाई को इधर लाएंगे तो माइनस सात वाई हो जाएगा, ये माइनस पैंतीस है तो पैंतीस रहने दीजिए, ये माइनस इधर आके प्लस हो जाएगा, प्लस पाँच हो जाएगा, यक्स माइनस सात वाई, अब यहाँ से घटाएंगे तो माइनस तीस बचेगा। ये समीकरण नंबर कौन सा हुआ, दो मान लीजिए। अब यहाँ से क्या करेंगे, समीकरण एक हो यहाँ पे और समीकरण दो को एक जगह रख के इसको हल कर लीजिए। चलिए एक जगह लिखते हैं इसको, समीकरण एक और दो को। चलिए देखिए समीकरण एक क्या है आपका, यक्स माइनस चार वाई बराबर जीरो, ये समीकरण नंबर एक है। समीकरण नंबर दो क्या है, यक्स माइनस सात वाई बराबर क्या है, माइनस तीस है, तो माइनस तीस कर लेंगे, समीकरण नंबर दो है। अब दोनों समीकरणों को क्या करेंगे, हल करेंगे। अब देखिए इसको हल कैसे करेंगे, यहाँ से एक अक्षर को हटाना तो देखिए यक्स यक्स बराबर है, लेकिन ये प्लस प्लस है, तो यहाँ लिखेंगे घटाने पर, जिससे नीचे का चिन्ह बदल जाएगा। तो यहाँ पर लिखिएगा घटाने पर, घटाने पर, जब घटाने पर लिखेंगे तो नीचे का चिन्ह आपका क्या हो जाएगा, बदल जाएगा। तो ये प्लस है तो किसमें बदलेगा, माइनस, ये माइनस है तो प्लस, ये माइनस है तो प्लस में हो जाता है, ठीक है। अब देखिए यक्स में से यक्स घटेगा तो जीरो कट जाएगा, ये माइनस प्लस होगा तो घटेगा, सात में से चार गया तीन, वाई हो जाएगा बराबर, ये प्लस है तो प्लस कर लीजिए, प्लस कितना बचेगा यहाँ पे तीस बचेगा, तो वाई बराबर कितना हो जाएगा तीस, और तीन को पक्षांतर करेंगे बटा में तीन, तो कट जाएगा कितने बार में, दस बार में, तो वाई कितना आया आपका दस आया। ये जो वाई आया है दस का मान, इसका मतलब पुत्र की वर्तमान आयु कितना आ गया, पुत्र की वर्तमान आयु वाई बराबर दस आ गया, ठीक है। अब देखिए इसके बाद आपको क्या करना है, इस y का मान चाहे समीकरण एक चाहे समीकरण दो किसी में रख के आप हल कर सकते हैं। तो आप क्या करते हैं कि y का मान, y का मान समीकरण एक में रखने पर, क्या करेंगे, एक में रखने पर, चलिए एक में रख लेते हैं। एक क्या है आपका, यक्स माइनस चार वाई बराबर जीरो, समीकरण नंबर एक है। अब यहाँ पे मान रख के हल कर लीजिए। देखिए क्या करेंगे, यक्स माइनस चार गुणे वाई की जगह कितना रखेंगे, दस रखेंगे, बराबर जीरो है। तो देखिए यक्स माइनस चार का करेंगे तो ये चालीस बराबर जीरो हो जाएगा, ठीक है। अब क्या करेंगे, चालीस को इधर पक्षांतर कर लीजिए तो यक्स बराबर कितना हो जाएगा, चालीस हो जाएगा। ये माइनस है तो पक्षांतर करेंगे प्लस हो जाएगा। यक्स का मान कितना आ गया, चालीस। अब देखिए आंसर बोर्ड के एग्जाम में कैसे लिखेंगे, आंसर लिखना होगा तो देखिए आप कैसे लिखेंगे, बस आंसर देखिए वर्तमान आयु यक्स और वाई को माने थे तो यहाँ पे देखिए आंसर लिखना होगा तो इस प्रकार से लिखिएगा। चलिए यहीं पे लिख के बता देते हैं। देखिए कैसे लिखेंगे, पिता की वर्तमान आयु, पिता की वर्तमान आयु, वर्तमान आयु, ठीक है, कितना माने हैं आप, पिता की वर्तमान आयु यक्स माने हैं, तो चलिए यक्स बराबर कितना आया आपका, यक्स बराबर चालीस, तो यहाँ पे आंसर आ जाएगा चालीस वर्ष। कितना लिखेंगे, चालीस वर्ष लिखिएगा, ठीक है। इसी तरह क्या करेंगे आप, पुत्र की वर्तमान आयु, पुत्र की वर्तमान आयु, वर्तमान आयु क्या माने हैं आप, वायु, वाई माने हैं ना, तो वाई का मान कितना है दस, ये हो जाएगा दस वर्ष। तो इस प्रकार से सवाल को लगाइएगा, छः नंबर का प्रश्न आता है, ठीक है। तो चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। तीसरा नंबर का सवाल देखिए भिन्न से संबंधित, ये भी आपके बोर्ड के एग्जाम में जब भी पूछता है तो छः नंबर का ही सवाल पूछता है। आज आप सभी को जितने भी दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है वही सब हल कराएंगे, ठीक है। देखिए इस सवाल को देखिए कि एक भिन्न एक बटा तीन हो जाती है जब उसके अंश में एक जोड़ दिया जाता है और वह एक बटा के चार हो जाती है जब उसके हर में एक घटा दिया जाता है, तो भिन्न ज्ञात कीजिए। तो देखिए इस प्रकार के सवाल को कैसे लगाएंगे, बस यहाँ पे क्या कीजिएगा, मान लीजिएगा। जब माने हैं आप तो देखिए अब क्या हो जाएगा, यहाँ पे अंश मतलब कि अंश कितना हो जाएगा, अंश को मान लीजिए, अंश आप मानेंगे तो यक्स मान लीजिए और हर को मानना है तो कितना मानेंगे, वाई मान लीजिए। तो इसका मतलब आपका भिन्न क्या हो जाएगा, भिन्न जो होता है अंश बटा के हर होता है तो यक्स बटा के वाई हो जाएगा। ये हो गया आपका। अब यहाँ पे लिखिएगा प्रश्नानुसार, क्या लिखेंगे, प्रश्नानुसार। अब प्रश्न जैसे कहता है उसके अनुसार चलिए देखिए कह रहा है कि एक भिन्न एक बटा के तीन हो जाता है जब उसके अंश में एक जोड़ दिया जाता है, तो आपका भिन्न क्या है, यहाँ पे देखिए भिन्न आपका यक्स बटा के वाई है। इसमें कह रहा है कि यदि अंश में, यहाँ पे ध्यान दीजिए अंश लिखा है ना, अंश में कितने जोड़ने के लिए कह रहा है, यहाँ पे अंश में एक जोड़ने के लिए कह रहा है। जैसे ही आप अंश में एक जोड़ेंगे तो इसका मान किसके बराबर हो जाएगा, एक बटा के तीन के बराबर हो जाएगा। तो यहाँ पे लिखेंगे एक बटा के तीन। अब इसको पहले हल कर लेते हैं और समीकरण बना लेते हैं, तब अगले वाले वाक्यों को देखेंगे। यहाँ तक एक वाक्य आपका कंप्लीट होता है। अब तिरिया गुणा करेंगे, तीन का इधर करेंगे तो यानी यक्स प्लस एक में कितना का गुणा करना है, तीन का, और वाई के एक में करेंगे गुणा, देखिए वाई का गुणा एक में कर लेंगे। देखिए तीन का करेंगे तो कितना हो जाएगा, तीन एक्स प्लस तीन के एक में करेंगे तीन हो जाएगा, वाई के एक में करेंगे वाई हो जाएगा, ठीक है। अब अक्षर को एक साइड कर लीजिए, देखिए तीन एक्स है तो तीन एक्स रहने दीजिए, वाई को इधर लाएंगे तो माइनस वाई हो जाएगा बराबर तीन को इधर लाएंगे तो माइनस तीन हो जाएगा, और यह समीकरण नंबर आपका क्या होगा, एक हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए एक समीकरण बन गया। अब लिखेंगे पुनः प्रश्नानुसार, क्या लिखना है यहाँ पे, पुनः प्रश्नानुसार, प्रश्नानुसार, पुनः प्रश्नानुसार। अब जब पुनः प्रश्नानुसार लिखेंगे तो फिर भिन्न लिखेंगे यक्स बटा के वाई। अब देखिए अगला वाक्य पढ़िए, देखिए कह रहा है यहाँ पे और वह एक बटा के चार हो जाता है जब उसके हर से एक घटाया जाता है। यदि आप हर में से एक घटाएंगे तो उसका मान कितना हो जाएगा, एक बटा के चार हो जाएगा। देखिए यहाँ पे हर कितना है आपका, हर वाई है, यहाँ से क्या करेंगे, एक घटाने के लिए करा है, यदि आप एक घटा रहे हैं, ठीक है, जब एक घटाएंगे तो उसका मान कितना भिन्न हो जाएगा, एक बटा के चार हो जाएगा। अभी आप सवाल देखिए हैं। अब क्या करेंगे, तिर्यक गुणा करके जैसे समीकरण बना इसको भी तिर्यक गुणा करके समीकरण बना के हल कर लेते हैं। चलिए देखिए चार का तिर्यक गुणा कीजिए, यहाँ पे चार का यक्स में करेंगे तो कितना हो जाएगा, यक्स गुणे चार हो जाएगा, और एक का वाई में करेंगे यानी वाई माइनस एक में क्या करेंगे, एक का गुणा कर लीजिए। तो देखिए चार का यक्स में करेंगे चार यक्स, एक का वाई में करेंगे वाई माइनस एक हो जाएगा। अंक को एक साइड, अक्षर को एक साइड। देखिए चार एक्स इसको इधर लाएंगे तो माइनस वाई हो जाएगा और बराबर माइनस एक हो जाएगा। अब इसको क्या कर ले कर लेते हैं, समीकरण दो मान लेते हैं। समीकरण एक और दो को एक जगह करके हल कर लेते हैं। देखिए समीकरण एक ये है, समीकरण नंबर दो ये है, तो ये इन दोनों समीकरणों को एक जगह कर लीजिए। तो दोनों समीकरणों को एक जगह करेंगे तो तीन एक्स माइनस वाई बराबर कितना हो जाएगा, माइनस तीन, समीकरण नंबर एक है। समीकरण नंबर दो क्या है, चार एक्स माइनस वाई बराबर कितना है, माइनस एक है, समीकरण नंबर दो है। अब देखिए इन दोनों समीकरणों को कैसे हल करेंगे। देखिए वाई वाई आपका क्या है, बराबर है ना, यहाँ पे वाई वाई जब बराबर है तो इसमें देखिए माइनस माइनस के साथ रहता है जोड़ते हैं, तो यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे लिखेंगे घटाने पर, क्या लिखेंगे यहाँ पे, घटाने पर। जैसे ही घटाने पर लिखेंगे तो नीचे का चिन्ह बदल जाता है, ये प्लस है तो माइनस हो जाएगा, ये माइनस है तो प्लस हो जाएगा, ये माइनस है तो प्लस हो जाएगा। अब देखिए चार एक्स में से तीन एक्स घटाएंगे तो कितना बचेगा, सिर्फ एक्स बचेगा, और देखिए चार में से घटाएं तो माइनस एक्स हो जाएगा, और वाई वाई में से वाई गया जीरो हो जाएगा। यहाँ तीन में से देखिए माइनस हो गया प्लस हो गया तो घटेगा, तीन में से एक गया दो हो जाएगा, तीन के सामने माइनस तीन है तो माइनस लगाएंगे। देखिए माइनस माइनस आपका कट जाता है तो यक्स बराबर कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा। यक्स का मान तो आपको पता चल गया कि दो आ रहा है, यक्स का मान पता चल गया। अब इस यक्स का मान चाहे समीकरण एक चाहे समीकरण दो किसी में रख के हल कर लीजिए। यहाँ पर लिखेंगे समीकरण एक में ही चलिए रख लेते हैं, समीकरण एक में यक्स बराबर दो रखने पर, रखने पर। तो देखिए यहाँ पे कितना है समीकरण नंबर एक, तो देखिए तीन एक्स माइनस वाई बराबर कितना है, माइनस तीन है, समीकरण नंबर एक है। यहाँ पे रखिए, चलिए रख लेते हैं। यहाँ पे देखिए कितना है, तीन गुणे यक्स का मान कितना है, दो माइनस वाई बराबर माइनस तीन, ठीक है। तो तीन दूना के छः माइनस वाई बराबर माइनस तीन, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए छः को पक्षांतर कर लेते हैं माइनस वाई, तो देखिए माइनस तीन, ये पक्षांतर करेंगे माइनस छः हो जाएगा, तो माइनस वाई बराबर छः तीन नौ माइनस नौ हो जाएगा, माइनस से माइनस आपका कट जाएगा, तो वाई बराबर कितना हो जाएगा, वाई बराबर आएगा आया नौ। इसका मतलब वाई का मान आपका आ गया नौ। अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा आप भिन्न माने क्या क्या थे, तो देखिए आंसर कैसे लिखेंगे आप। भिन्न आया था आपका जो माने थे भिन्न क्या माने थे, यक्स बटा के वाई माने थे, भिन्न यही माने थे। अब यहाँ पे बस मान रख लीजिए, यक्स का मान कितना आया है दो और वाई का मान नौ, इसका मतलब भिन्न कितना आया आपका, भिन्न आया दो बटा के नौ, और यही क्या हो जाएगा आपका आंसर हो जाएगा। इस प्रकार से यदि बोर्ड के एग्जाम में जैसे समझाएं इसी प्रकार से हम लगाइएगा। यदि इस प्रकार से लगाते हैं आपको छः नंबर हंड्रेड परसेंटेज की गारंटी देते हैं कि एकदम सेम टू सेम मिलता है। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। देखिए आपका सामने चौथा नंबर के संख्याओं के योग और अंतर से संबंधित भी ये, ये भी सवाल आपके बोर्ड के एग्जाम में पूछता है, ठीक है। और ये पूछेगा तो आपका चार नंबर में पूछता है, ठीक है। देखिए कैसे लगेगा, दो संख्याओं का योगफल पचासी है, यदि बड़ी संख्या छोटी संख्या की चार गुने से पाँच अधिक है तो संख्या ज्ञात कीजिए। देखिए इस प्रकार के सवाल को कैसे लगाएंगे, यहाँ मानेंगे, माना यहाँ जब बड़ी संख्या छोटी संख्या देगा तो आप उसी अकॉर्डिंग मानिएगा। मान लीजिएगा बड़ी संख्या क्या है आपका यक्स मान लीजिएगा, बड़ी संख्या यक्स है और छोटी संख्या क्या मानेंगे आप, छोटी संख्या मानेंगे वाई, ठीक है। बड़ी संख्या यक्स मान लीजिए, छोटी संख्या वाई मान लेंगे। अब प्रश्न के अनुसार लगाएंगे, जैसे प्रश्न कह रहा है उसके अकॉर्डिंग लगाइए। यहाँ पे लिखेंगे प्रश्नानुसार, प्रश्नानुसार। अब प्रश्नानुसार में ध्यान दीजिए क्या है, कह रहा है कि दो संख्याओं के योग कितना दिया है पचासी, तो दो संख्या बड़ी संख्या छोटी संख्या के योग कितना हो जाएगा पचासी के बराबर, तो यक्स प्लस वाई बराबर आपका पचासी हुआ और इससे समीकरण नंबर एक मान लीजिए। अब देखिए यहाँ पे एक वाक्य कंप्लीट हो गया, अब दूसरा वाक्य में दूसरा समीकरण बनेगा, यहाँ पुनः मानेंगे, पुनः प्रश्नानुसार, पुनः प्रश्नानुसार, प्रश्नानुसार जैसे सवाल कहता है बस उसी के अकॉर्डिंग लगाते चले जाइएगा, आपका समीकरण बनता चला जाता है, ठीक है। अब देखिए जब पुनः प्रश्नानुसार लिखे हैं तो यहाँ पे कह रहा है कि जो बड़ी संख्या है, बड़ी संख्या क्या माने यक्स, तो यहाँ पे यक्स रख लीजिए। छोटी संख्या, छोटी संख्या क्या है आपका वाई है, तो यहाँ पे कह रहा है कि जो बड़ी संख्या है ना छोटी संख्या की चार गुनी, तो छोटी संख्या ये है तो इसकी चार गुनी मतलब चार का गुणा कर लीजिए, चार गुनी हुआ, उससे कितना अधिक है, पाँच अधिक, अधिक मतलब जोड़ा जाता है, पाँच अधिक है। देखिए यहाँ पे होगा यक्स, चार को वाई में करेंगे चार वाई और प्लस पाँच है तो पाँच कर लेंगे, चार वाई की पक्षांतर कर लीजिए, तो यक्स माइनस चार वाई बराबर पाँच, ये समीकरण नंबर क्या हो जाएगा, दो हो जाएगा। अब क्या करेंगे, समीकरण एक और दो को एक जगह रख के हल करेंगे, ठीक है। चलिए समीकरण एक और दो को रख के एक जगह हल करते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए, देखिए यहाँ पे आपका यक्स प्लस वाई बराबर कितना है, पचासी, ये समीकरण नंबर आपका एक है, और यक्स माइनस चार वाई बराबर कितना है, पाँच है, समीकरण नंबर दो हुआ। देखिए यहाँ पे यक्स यक्स क्या है आपका, बराबर है ना, जब यक्स यक्स बराबर है और चिन्ह एक समान है तो यह घटाने पे लिखेंगे, क्या लिखेंगे, घटाने पर, घटाने पर। जब घटाने पे लिखेंगे तो नीचे का चिन्ह बदल जाता है, तो नीचे का चिन्ह बदलिए, ये प्लस है तो क्या हो जाएगा माइनस, ये माइनस है तो प्लस हो जाएगा, ये प्लस है तो क्या हो जाएगा माइनस हो जाएगा। अब यक्स में से यक्स घटेगा तो कट जाएगा, मतलब जीरो हो जाएगा, प्लस वाई और प्लस चार वाई तो कितना हो जाएगा, प्लस प्लस पाँच वाई हो जाएगा, जुड़ जाता है ना। ये प्लस माइनस घटेगा तो पचासी में से पाँच घटेगा तो अस्सी हो जाएगा, तो वाई बराबर अस्सी, पाँच को पक्षांतर कर लीजिए, पाँच वाई बराबर पाँच के पाँच, देखिए पाँच के पाँच का तीस है ना, तो वाई का मान कितना हुआ आपका, तो वाई का मान यहाँ पे रख लीजिए, चलिए y बराबर आपका आया सोलह, तो y बराबर देखिए आपका मान तो पता चल गया कि सोलह है। अब x का मान ज्ञात करने के लिए इसका मान चाहे समीकरण एक चाहे दो किसी में रख के आप हल कर लीजिएगा। चलिए यहाँ पे हल करते हैं, लिखेंगे समीकरण एक में y बराबर सोलह रखने पर, रखने पर, चलिए सोलह रख के हल कर लेते हैं, देखते हैं कैसे लगेगा। देखिए x प्लस वाई बराबर कितना है पचासी, समीकरण नंबर एक है, तो देखिए x प्लस वाई की जगह कितना रखेंगे सोलह, ये हो जाएगा पचासी, ठीक है। अब पक्षांतर कर कीजिए, x बराबर पचासी माइनस सोलह, अब घटा लीजिए, देखिए पंद्रह में छः गया नौ होगा, सात में से गया छः, ठीक है। ये आपका कितना आया उनहत्तर, यक्स का मान कितना आया उनहत्तर आ गया, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि आपका आंसर कैसे लिखेंगे, देखिए आंसर लिखने के क्या लिखेंगे, जो मानते हैं उसे ही लिखा जाता है। आप माने थे कि बड़ी संख्या, तो बड़ी संख्या कितना आया आपका, बड़ी संख्या, बड़ी संख्या क्या माने थे यक्स, यक्स बराबर कितना उनहत्तर आया। और छोटी संख्या क्या माने थे वाई ने, तो छोटी संख्या, छोटी संख्या क्या माने थे वाई, तो वाई का मान कितना है, वाई का मान सोलह है तो सोलह हो जाएगा, और यही आपका क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा, ठीक है। इस प्रकार से सवाल लगाना था। ये जितने भी सवाल आपको बताए बस इतना सवाल आप प्रैक्टिस कर लीजिए, ये इसमें से आपको एक सवाल जरूर बोर्ड के एग्जाम में छः नंबर का मिलेगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स इसी प्रकार से आपको जितने भी वायरल क्वेश्चन 2024 के लिए है सभी क्वेश्चन गणित के करा रहे हैं, आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखा कीजिए। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को साथ में सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।